नमस्कार साथियों, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं रीजनिंग की स्पेशल क्लास और रीजनिंग की स्पेशल क्लास एकदम आपके लिए प्रैक्टिस क्लास लेकर आए हैं जो कि मिसलेनियस क्वेश्चंस होनेंगे हों कराए जाएंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज की क्लास के मिसलेनियस यानी कि parts of practice question number one. प्रश्न संख्या एक कहता है, जैसे कि आप ध्यानपूर्वक देखते चलेगा कि निम्नलिखित किन चिन्हों को परस्पर बदलने से समीकरण सही हो जाएगा, ये चीज़ आपसे पूछी जा रही है। देखिए, सबसे पहले मैं इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए आपके लिए एक ऑप्शन पिक कर रहा हूँ, आप सॉल्व कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। मैंने कहा कि आप ऑप्शन डी पिक कर लीजिए, बाकी आप बारी बारी से सभी को पिक कर सकते हैं जो आपको बेटर लगे। देखिए, ब्रैकेट हो जाएगी यहाँ पे क्लोज और प्लस के स्थान पर ले लीजिएगा डिवाइड और मल्टीप्लाई के स्थान पर मल्टीप्लाई ले लीजिएगा is equal to sixty four यानी कि चौंसठ। अब सॉल्व करेंगे, बोर्ड मास याद होगा ना, बोर्ड मास याद होगा। पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे तो आठ और आठ कितना होता है सोलह, सोलह को आठ से भाग करेंगे कितना हो जाएगा दो, दो की गुणा बत्तीस से करेंगे कितना हो जाएगा चौंसठ बराबर चौंसठ। That is option fourth one is the right answer. आइए अगले प्रश्न में चलते हैं। प्रश्न कहता है निम्नलिखित किन चिन्हों को परस्पर बदलने से समीकरण सही हो जाएगा, यानी सेम लॉजिक का क्वेश्चन है, लेकिन क्या करना है अब रिवर्स करना है। जैसे कि फर्स्ट वाले के स्थान पर सेकंड वाला, सेकंड वाले सिंबल के स्थान पर फर्स्ट वाला सिंबल लगाना है। मैं आपसे कहना चाहूँगा कि एक ऑप्शन नंबर थर्ड पिक कर लीजिए, जैसे कि ये सभी चीज़ें आपको प्रैक्टिस पर डिपेंड करती हैं। आइए ध्यान दीजिएगा, दस गुणा दस भाग दस माइनस दस और ये वाला जो गुणा है इसके स्थान पर आ जाएगा आपका प्लस और बराबर कितना रखा है दस। बोर्ड मास के सभी नियमों का पालन करना है। दस से दस को भाग करेंगे एक जाएगा, एक की दस से गुणा करेंगे दस हो जाएगा और माइनस के दस से ये वाला प्लस का दस कैंसिल हो जाएगा, वैल्यू क्या हो जाएगी दस बराबर दस। That is option number C is a correct answer. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। प्रश्न कहता है माइनस are के लिए प्लस ए के लिए डिवाइड बी के लिए और मल्टीप्लाई सी के लिए प्रदर्शित करता है, यानी कि ये इनके मान दिए गए हैं या इनके लिए प्रदर्शित किया गया है। तो दिए गए इक्वेशन को सॉल्व कीजिए। देखिए हमें 25 यानी कि 25 दिया है और ए है प्लस हो जाएगा ए के स्थान पर, फिर सैंतीस है, सैंतीस के बाद में सी है, सी के स्थान पर मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिर बी दिया है, बी के स्थान पर डिवाइड हो जाएगा, अब आर दिया है, आर के स्थान पर माइनस हो जाएगा, बराबर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। हमें क्या करना है और किस प्रकार से चीज़ों को फॉलो करना है, बोर्ड मास लगाना है, चार नीचे आएगा, दो से चार को काटेंगे कितनी बार हो जाएगा दो बार, और दो से साढ़े सैंतीस हमें दिया हुआ है, साढ़े सैंतीस क्या होता है अठारह दूनी छत्तीस होता है, कितना हो जाएगा पच्चीस प्लस अठारह दूनी कितना होगा छत्तीस। हमें क्या करना है दो सैंतीस को भाग करना है, सैंतीस को जब दो से भाग करेंगे तो देखो दो ही कन दो दो अट्ठे सोलह और दशमलव एक, और ये हो जाएगा आपका माइनस एक, दशमलव पाँच माइनस एक बराबर क्वेश्चन मार्क। इन दोनों को जोड़ेंगे, पच्चीस और अठारह अगर हम जोड़ेंगे तो तैंतालीस दशमलव पाँच हुआ, माइनस एक करेंगे, तैंतालीस दशमलव पाँच से एक कम करने पर कितना मिलेगा, बयालीस दशमलव पाँच। That is option C is the right answer. Next question, एक एक क्वेश्चन आपको पावरफुल अपकमिंग एग्जाम्स के बारे में आपको अवगत करा रहा है, देखते चलेगा। पच्चीस एक सौ पिचहत्तर है, पच्चीस है, पच्चीस के दोनों अंकों को जोड़ दीजिए, पच्चीस सत्ते कितना होता है एक सौ पिचहत्तर, बत्तीस है, बत्तीस के दोनों अंकों को जोड़ दीजिए, बत्तीस पंजे कितना होगा एक सौ साठ, और एक सौ साठ बोले तो option D is a correct answer. Next question, प्रश्न कहता है छेनी जिस प्रकार से मूर्तिकार से संबंध रखती है उसी प्रकार से हैंगा या फिर हैरो किसके साथ संबंध रखेगा? तो याद रखना हैरो का संबंध माली से उसी प्रकार होता है जिस प्रकार छेनी का संबंध मूर्तिकार से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन कहता है ए जी आई ओ तो ई के के साथ क्या होगा? देखिए ए है और यहाँ पे आई बना, इसमें मैं आपसे कहूँगा कि प्लस आठ कर लीजिए, जी है और यहाँ ओ बना यानी कि यहाँ पे भी प्लस आठ कर लीजिए। सेम लॉजिक लगाना है, ई में प्लस आठ करेंगे तो पाँच प्लस आठ कितना होता है, तेरह वाला एक ही ऑप्शन है, option B is a right answer. Next question, चंद्रमा उपग्रह है तो पृथ्वी क्या है, ये चीज़ आपसे पूछी गई है। जैसे चंद्रमा का संबंध उपग्रह से है, पृथ्वी का संबंध किससे होगा, ग्रह। That is option second one is the right answer. Question में दिया गया है, देखिए ए का स्थानीय मान एक होता है और एन का स्थानीय मान चौदह होता है, प्लस तेरह किया गया और दो प्लस तेरह कितना हो गया पंद्रह, यानी प्लस तेरह करना है। बारह में तेरह जोड़ेंगे कितना बनेगा पच्चीस, option D is a correct answer. Next question, प्रश्न में आपको कुछ भी नहीं करना, ऑर्डर से सभी की सभी चीज़ों को लगाते चलना है। जैसे इसने मुझे दिया है बी जे सी आई, इनका ऐसे करके स्थान रख लो एक दो तीन चार, और इन्हें चेंज करने के लिए इन्हें बनाया जे वी आई सी, यानी कि ये हो गया दो एक चार और तीन का लॉजिक। सेम लॉजिक आपको अप्लाई करना है। क्या हो जाएगा दो यानी एक्स से स्टार्ट करेंगे, option D is a correct answer. Option eliminate करना सीखे, ऑप्शन को पिक करना सीखे, लाइफ में कभी भी रीजनिंग में आपको तकलीफ नहीं होने वाली। Option D is a right answer. Next question, question कहता है वह विकल्प चुनिएगा जो तीन अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है, वो चीज़ आपको बतानी है। देखना सी में एक जोड़ा डी हो गया, एफ में एक जोड़ा जी हो गया, ई में एक जोड़ेंगे एफ, एच में एक जोड़ेंगे आई, आई में एक जोड़ेंगे जे हो जाएगा और एल में एक जोड़ेंगे तो एम हो जाएगा। लेकिन यहाँ क्या हुआ, जी में एक जोड़ के एच होता है, लेकिन जे में एक जोड़ने पर के आना चाहिए था अंत में, इसलिए आंसर होगा option number D is a correct answer. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न कहता है दिए गए उत्तर विकल्पों में से कौन सा विकल्प निम्नलिखित की आंतरिक परत से प्रारंभ करते हुए सार्थक क्रम को कंप्लीट करता है।
याद रखना इन सभी चीज़ों को प्रॉपर तरीके से। सबसे पहले हमारा स्थल मंडल आता है, स्थल मंडल के बाद हमारा जल मंडल आता है, जल मंडल के बाद जीव मंडल होता है, तब जाके वातावरण मंडल होता है। That is option number first one is the right answer, एकदम परम सत्य आंसर है प्रश्न संख्या ग्यारह का ऑप्शन ए। अपने अगले प्रश्न में चले आते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि उस विकल्प का चयन कीजिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। मैं आपसे कहना चाहूँगा, जैसे कि आप एक बार ध्यान से देखिए, छियानवे और चौबीस में कोई भी किसी का भी वर्गमूल नहीं लिया जा सकता, उनतालीस अठारह में किसी का वर्गमूल नहीं लिया जा सकता, लेकिन अब आप कहने लगेंगे कि सर इक्यासी का वर्गमूल लिया जा सकता है और चौंसठ का भी वर्गमूल लिया जा सकता है। लेकिन एक चीज़ प्रॉपर तरीके से देखना, जैसे मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ, इक्यासी का वर्गमूल लेंगे नौ आएगा और इक्यासी हमारा एक विषम नंबर है, लेकिन बयासी और चौंसठ वाला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर होगा। Due to reason behind this, इसके पीछे का लॉजिक क्या है, दोनों की दोनों सम भी हैं और एक का वर्गमूल भी लिया जा सकता है। That is option D is a correct answer. बाकी रीजनिंग है, आप सभी समझदार हैं और भी लॉजिक कई सारे भी बन सकते हैं। देखिए, उस विकल्प का चयन कीजिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। शिमला, दार्जिलिंग, ऊटी और आगरा, इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आगरा यहाँ पे भिन्न हो जाएगा। अगला प्रश्न कहता है वह विकल्प चुनिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। देखिए एक कॉमा जीरो लिखा हुआ है, फिर दो कॉमा तीन है, फिर तीन कॉमा आठ है और चार कॉमा सत्ताईस है। देखिए चार का वर्गमूल लिया जा सकता है और सत्ताईस का घनमूल लिया जा सकता है, इसलिए आंसर होगा option number D is a correct answer. We can move next question. Session पसंद आ रहा है तो एक लाइक करके अपने साथियों के साथ सेशन को शेयर करना कदापि ना भूलें। और इसी तरह की रीजनिंग की और भी प्रैक्टिस क्लास चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रियाएं अवश्य देते रहें। प्रश्न कहता है दिए गए उत्तर विकल्पों में कौन सा विकल्प निम्नलिखित शब्दों का आरोही क्रम में सार्थक क्रम होगा। सबसे पहले चीज़ों को प्रॉपर तरीके से समझते चलना, जैसे जैसे मैं आपसे कह रहा हूँ, सबसे पहले अनुभूति होगी, अनुभूति के बाद बोध होगा, बोध होगा तब समावेश किया जाएगा, समावेश करने पर स्कीम का निर्माण होगा, अंत में जाके समायोजन होगा, और जब अंत में जाके समायोजन होगा option number fourth one is the right answer, यानी डी ऑप्शन एकदम परम सत्य आंसर होगा। प्रश्न संख्या सोलह, वह विकल्प चुनिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। देखिए बछड़ा हो, मेमना हो या आपका शावक हो, शावक होगा भाई या ससक का हो, तो ये तीनों बच्चे होते हैं, लेकिन मुर्गी यहाँ पे जो आंसर है वो एकदम परम सत्य आंसर है, क्योंकि मुर्गी बच्चे की श्रेणी में नहीं आएगी। मुर्गी का जो बच्चा होता है उसे चूजा कहते हैं। प्रश्न संख्या सत्रह कहता है वह विकल्प चुनिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है।
ध्यानपूर्वक चीज़ों को देखते चलें। सेशन पसंद आए तो साथियों के साथ शेयर करना कदापि ना भूलें। ए में एक जोड़ा प्लस वन किया वी हो गया और डी से एक कम किया सी हो गया। क्लियर। डब्लू में एक जोड़ेंगे एक्स हो जाएगा, जेड से एक कम करेंगे वाई आ जाएगा। लेकिन इस वाले में क्या हुआ, देखिए वी है यू है, एक जोड़ा ये तो आ गया, लेकिन एस है टी है, यहाँ पे माइनस एक करना था और यहाँ क्या हो गया प्लस एक, इसलिए आंसर क्या होगा, option number C is the correct answer. आइए अगले प्रश्न को ध्यानपूर्वक देखिएगा। मैं आपसे कहता हूँ यह अठारह नंबर क्वेश्चन प्रदर्शित करता है, ठीक है ना। ये सात और दो ही है, सात और दो ही का अंतर लेते हैं कितना होता है पाँच, और सात और दो को जोड़ देते हैं कितना होता है नौ। इन्हें घुमा के लिख दिया मैंने आपके लिए उनसठ। सेम लॉजिक लगाना है, पाँच और चार का अंतर एक आएगा, पाँच और चार जोड़ देंगे तो नौ हो जाएगा, that is उन्नीस। Option number A is a correct answer हो जाएगा। क्लियर। आइए अपने उन्नीस नंबर प्रश्न में देखेंगे, उन्नीस नंबर प्रश्न क्या कहना चाहता है। ई में एक जोड़ा एफ, एफ के बाद जी एच, तो अब स्टार्ट किससे करना है, आई से। झंझट मत लेना मोल किसी का, आई से ऑप्शन एक ही स्टार्ट है, आंसर हो गया ऑप्शन डी। किसी भी प्रकार की टेंशन मत लेना, अगर पूरा सॉल्व करोगे तो आप तो आप आपके दादा परदादा भी प्रश्न को पूरा करने में पर्याप्त समय नहीं ले पाएंगे। ध्यान रखिएगा चीज़ों को, सभी चीज़ों को प्रॉपर तरीके से मेंटेन करना है। बात मैं रीजनिंग में कर रहा हूँ, अपने आप के लिए मत लेना, स्वयं के लिए मत लेना, सिर्फ रीजनिंग के लॉजिक को समझने का प्रयास करें। प्रश्न संख्या बीस कहता है एक सौ बीस, चार सौ चालीस, नौ सौ साठ और सोलह सौ साठ के अस्सी के बाद क्या आएगा। देखिए एक सौ बीस और चार सौ चालीस के बीच का अंतर तीन सौ बीस, चार सौ चालीस और नौ सौ साठ के बीच का अंतर पाँच सौ बीस, पाँच नौ सौ साठ और सोलह सौ अस्सी के बीच का अंतर सात सौ बीस, तो अब कितना हो जाएगा नौ सौ बीस। ये नौ सौ बीस जब सोलह सौ अस्सी में जोड़ेंगे कितना हो जाएगा छब्बीस सौ, और छब्बीस सौ बोले तो option number first one is the right answer. आइए इक्कीस नंबर प्रश्न को करते हैं। पच्चीस क्वेश्चन में आपको शानदार अंदाज के साथ कराने वाला हूं। शायद ही आप अगर, अगर दिया लेके भी घूमेंगे तो इतनी फास्ट तरीके से, इतनी सटीकता के साथ आपको प्रश्न शायद ना मिल सकें, लेकिन दुनिया में वीरों की कमी नहीं है। आप भी कोशिश करें, आप भी बहुत तेज़ी के साथ प्रश्नों को कर सकते हैं और साथ में समझ सकते हैं। लेकिन अगर अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो लाइक करके साथी संबंधी मित्रगण, यार दोस्त दुश्मन जो भी हैं सभी के साथ शेयर कर दो, एकदम क्लास को फैला दो। और भी क्लासेस इसी तरह की अगर आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रियाएं अवश्य देते रहिएगा।
क्वेश्चन देखिएगा, एक छोड़ दीजिए, बी के बाद सी आया, सी के बाद डी आया, डी के बाद ई आया। अब हमें आगे क्या लाना होगा, एक छोड़ के एफ चाहिए लास्ट में। दो ऑप्शन है, अभी नहीं कहेंगे। एम से एक कम किया एन, एक कम किया एम और एक कम करेंगे तो एल के साथ एफ चाहिए और एल के साथ एफ मिलेगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट में, that is option A is the correct answer. Next question, थोड़ा सा लैंग्वेज का क्वेश्चन है, समझने का अवश्य प्रयास करें। मैं कंप्लीटली आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा और एक एक चीज़ आपको डिफाइन करते चलूँगा, एक्सप्लेन करते चलूँगा। एक सड़क पर एक पंक्ति में पांच बसें जिनका नाम M N O P Q है। बस एम सामने और क्यू पिछले सिरे पर खड़ी है। तो देखिए एम सामने है और क्यू हमारे पिछले हिस्से पर खड़ी है। एन बस एम और ओ के बीच में है तो एन एम और ओ के बीच में हो गई। पी बस ओ और क्यू के बीच में है तो पी ओ और क्यू के बीच में हो गई। देख लीजिए सभी की सभी पांचों बसें आ गई हैं। अब कहता है कौन सी बस बीच में खड़ी है, तो बीच में खड़ी हुई कौन सी बस है, ओ और ओ बोले तो option D is a correct answer. Next question की ओर चलते हैं। एकदम एग्जैक्ट पेपर आपके लिए दिया जा रहा है, जैसा कि क्वेश्चन पेपर एग्जाम में आता है। सेम 25 आउट ऑफ 25 आपको स्कोर करना है और कमेंट बॉक्स में अपने आंसर शीट जरूर बना के देनी है कि आपने कितना स्कोर किया। जी एच से मोटा है लेकिन एम जितना मोटा नहीं है, यानी जी जो है एच से मोटा है लेकिन एम से मोटा नहीं होगा भाई। फिर कहता है क्यू भी एम जितना मोटा नहीं है, तो क्यू जो है वो एम के बराबर मोटा नहीं है लेकिन जी से मोटा है, क्यू जी से मोटा है। अब कहता है समूह में सबसे पतला कौन है, तो देखिए सबसे लास्ट में कौन आएगा, जी के बाद एच, क्योंकि यहाँ पे भी जी है, इसलिए आंसर होगा option number B, that is H is a correct answer. आइए अपने अगले प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। एक व्यक्ति दक्षिण दिशा में पंद्रह मीटर चलता है, सबसे पहले पंद्रह मीटर दक्षिण दिशा में चले आए। अब क्या हुआ, दाएं मुड़कर पंद्रह मीटर चला, ये दाएं आएंगे तो पश्चिम चले आएंगे, पंद्रह चल गया। अब क्या हुआ, उसके बाद वह अपने बाएं मुड़कर दस मीटर चला, बाएं मुड़ने पर पुनः दक्षिण में चलना पड़ेगा। अब उसके बाद वह फिर से बाएं मुड़ा और पंद्रह मीटर चला, तो ये भी देखो बाएं मुड़ के पंद्रह आ गया। अब प्रश्न कहता है वह अपनी प्रारंभिक स्थिति से कितनी दूर है, तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ की डिस्टेंस पंद्रह ये वाली और दस ये वाली मिला के कितनी हो गई, पच्चीस मीटर, और पच्चीस मीटर बोले तो option B is a correct answer. आइए अपने अगले प्रश्न में आते हैं।
प्रश्न में कहा गया है निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्दों के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। देखिए ऑप्शन बी ध्यान से देखिए, लेंसर में ए आया जबकि ए हमें यहाँ पे कहीं भी नहीं दिया था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आइए इसी के साथ मैं अब आपको एक ज़रूरी सूचना दे देता हूँ। एसएससी ने अपना ऑफिशियल कैलेंडर जारी कर दिया है, जिसके माध्यम से SSC CHSL, SSC junior engineer, SSC CGL जैसी विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की एग्ज़ाम डेट कंफर्म कर दी गई है। साथ में नई वैकेंसी की भी डेट जारी कर दी गई है कि कब से उनके आवेदन किए जाएंगे और कब से उनकी आवेदन कंप्लीट होने के बाद परीक्षाएं कराई जाएंगी। 2020 के लिए प्रॉपर कैलेंडर आपके साथ आ गया है। 2021 की प्लानिंग भी इसमें जारी कर दी गई है। जैसे कि आपको अवगत करा सकता हूँ, एसएससी एमटीएस और एसएससी जीडी की भी एग्ज़ाम डेट और साथ में आवेदन की तिथि जारी कर दी गई है। इस कैलेंडर को पूरा देख लीजिए और किसी भी प्रकार की आपको इसमें दिक्कत हो तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी इसे चेक कर सकेंगे। आइए, अनअकैडमी लेकर आया है सीईटी the ब्रह्मास्त्र बैच, यानी आज ही डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर से अनअकैडमी लर्निंग ऐप, स्वयं को एनरोल करें और सीईटी the ब्रह्मास्त्र बैच का सब्सक्रिप्शन लें। सब्सक्रिप्शन लेने पर हमारा डिस्काउंट कोड यूज़ करना मत भूलिएगा, study for dreams. Study for dreams हमारा डिस्काउंट कोड है। आप अगर इस कोड को यूज़ करेंगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। सीईटी the ब्रह्मास्त्र बैच के एजुकेटर्स की अगर मैं बात करूं तो देखिए Rahul sir G A G S पढ़ाने वाले हैं, इंग्लिश बरखा मैम पढ़ाएंगी, Abhinay sir quantitative aptitude, Bhunesh Sharma sir भी जी ए जी एस पढ़ाएंगे, सुमित सर रीजनिंग पढ़ाएंगे, अमन सर इंग्लिश के लिए, Prabal sir D quantitative aptitude, Kriti ma'am G A G S, Deepak sir reasoning और संदीप सर इस बैच में इंग्लिश पढ़ाने वाले हैं। आज ही सब्सक्रिप्शन लें और कूपन कोड लगाना ना भूलें, study for dreams. देखिए नेक्स्ट बैच में आ जाते हैं, अल्टीमेट आइकॉनिक 2.0 बैच के एजुकेटर जो बेस्ट एजुकेटर हैं वो आप एक बार देख लीजिए। पवन राव सर मैथ्स के लिए यानी quantitative aptitude, Abhinav Sharma sir quantitative aptitude, Rahul Arora sir G A G S, Bhunesh Sharma sir G A G S, Barkha ma'am English, Sandeep sir English, Aman sir English, Divyanshu sir G S और Afreen Azmat ma'am G A G S पढ़ाने वाली हैं अल्टीमेट आइकॉनिक 2.0 बैच के तहत। बात करते हैं अपने एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल 2020 एग्जाम्स की, तो लक्ष्य बैच आपका अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर इस समय रनिंग है। आज ही एनरोल करें और अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करें। बेस्ट एजुकेटर्स आप देख लीजिएगा, Pawan sir quantitative aptitude, Abhinav sir quantitative aptitude, Jitendra sir G A G S, Vishal sir quantitative aptitude, Sumit sir reasoning और संभावी मैम इंग्लिश पढ़ाएंगी।
Afreen Azmat G S G S, और साथ में बात करते हैं Divyanshu ma'am, Divyanshu sir sorry G S G S पढ़ाने वाले हैं। आज ही एनरोल करें and start your preparation. Subscription लेने पर डिस्काउंट कोड अवश्य याद रखें, study for dreams. G S Gurus 2.0 batch आपके साथ भी इस समय रनिंग में है। Rahul Arora sir, Bhuvanesh Sharma sir, Kriti ma'am और साथ में जितेंद्र कुमार सर होंगे इसमें। अब सरकारी नौकरी इसी बार लेनी है। सभी बैचेस के top educators, notes, quiz, tests एक ही सब्सक्रिप्शन में मिलने वाले हैं, ऑल इन वन सब्सक्रिप्शन। तो किस बात की देरी, एनरोल करें एंड स्टार्ट योर प्रिपरेशन। अब मैं आपको बताऊंगा आप किस किस प्रकार से इस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। मंथली बेस ले सकते हैं, थ्री मंथ्स का ले सकते हैं, सिक्स मंथ्स का ले सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपसे कहना चाहूँगा कम से कम ट्वेल्व मंथ का सब्सक्रिप्शन अवश्य लें। एक साल का सब्सक्रिप्शन लेने से आप बिल्कुल बिगनर से लेकर अपनी फाइनल सिलेक्शन तक की तैयारी के लिए एकदम रेडी हो सकते हैं। और डिस्काउंट कोड एक बार पुनः यूज़ कर लीजिएगा, study for dreams. अगर आप सिक्स मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हैं थर्टी थ्री परसेंट ऑफ मिलेगा, ट्वेल्व मंथ में फिफ्टी एट परसेंट ऑफ है, ट्वेंटी फोर मंथ में सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ चल रहा है। अब अलग अलग कोर्स क्यों खरीदना जब एक सब्सक्रिप्शन से सब कुछ है मिलना। आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें अनअकैडमी लर्निंग ऐप, स्वयं को एनरोल करें और सर्च करें हमारी प्रोफाइल अवधेश कुमार। साथ में हमें फॉलो कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहे। In this class we will discuss reasoning special practice class, यानी मिसलेनियस क्वेश्चंस आज हमने किए हैं। This class will be important for all upcoming government exams. Clear? Discount code study for dreams. Telegram channel का लिंक आपको स्क्रीन पर विजिबल है, साथ में आप विजिट कर सकते हैं W W W dot study for dreams dot in. मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। Thank you for watching this session. जय हिंद, जय भारत।